Hello good morning dear students, फिर से आपके अपने चैनल Physics Mart में स्वागत है, Sanjay sir के चैनल में स्वागत है आपका। और आज टेस्ट पेपर का दूसरा वीडियो है। पहले टेस्ट पेपर, पहले वीडियो में टेस्ट पेपर में वन टू फिफ्टीन तक क्वेश्चन सॉल्व किए थे और आज जो है मात्र टेन क्वेश्चन सॉल्व करना है, ज़्यादा देर का नहीं है। और total twenty five question plane mirror से आप टैली कर लीजिएगा, अपना मार्क्स देख लीजिएगा कि कितना आप मार्क्स ऑब्टेन किए हैं, उसको ऐड कर लीजिएगा। और फिर अगले टेस्ट के लिए आप तैयार रहिए। अगला टेस्ट है spherical mirror and refraction of light, दो ऐड कर रहे हैं, गोलीय दर्पण एवं प्रकाश का अपवर्तन। ये टेस्ट समझ जाइएगा कि टेस्ट का महा एपिसोड होगा और इस टेस्ट में आप लोग मिस नहीं करेंगे और सारा क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव लेवल का होगा, ठीक है, और बोर्ड लेवल से रिलेटेड होगा, इसलिए टेस्ट मिस ना करें और टेस्ट का जो वीडियो से आप अपना क्वेश्चन पेपर को मिलाना मिस ना करें, इसलिए जुड़े रहिए। अब आते हैं हम लोग अपने अपने क्वेश्चन पेपर पर हम लोग आते हैं। क्वेश्चन पेपर पर हम लोग आ गए। तो कल आप लोग को पंद्रह क्वेश्चन तक सॉल्व किए थे और आज क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्वेश्चन का ऑप्शन बी हो रहा था और आज आपके सोलह नंबर क्वेश्चन दो समतल दर्पण सम, समकोण बनाते हैं। एक व्यक्ति इनके बीच खड़ा है, ध्यान से देखेंगे, एक व्यक्ति इनके बीच खड़ा होकर अपने दाहिने हाथ से बाल को संवारता है तो कितने प्रतिबिंबों में अपने दाएँ हाथ का प्रयोग करता हुआ नजर आएगा। तो ध्यान से देखना है आपको कि आपको ये दो प्लेन मिरर है, तो ये और ये 90 डिग्री पर झुक गए दोनों प्लेन मिरर। तो दोनों प्लेन मिरर 90 डिग्री पर जब झुक गए तो थीटा इजकल टू 90 है, तो number of image equal to 360 upon theta minus one पर आइएगा तो 360 अपॉन 90 यानी कि 4, 4 माइनस वन यानी कि 3, टोटल इमेज 3 बनेगा। लेकिन अब ध्यान रखिएगा, कलर बदल करके यहाँ बता रहे हैं, अगर यहाँ व्यक्ति है तो इसमें राइट हैंड का प्रयोग करता है, इसका तीन इमेज बन रहा है, तो राइट का इसमें क्या बनेगा लेफ्ट, और फिर लेफ्ट का इसमें क्या बनेगा, इसमें जो इमेज बनेगा राइट, और फिर राइट का क्या बनेगा लेफ्ट। तो दो इमेज में लेफ्ट का प्रयोग करेगा और एक इमेज में राइट का प्रयोग करेगा, ठीक है। वाइस वर्सा का थियरी यूज करना है, 360 थीटा माइनस वन का यूज करना है, दो रूल इसमें यूज करना है, इसलिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसलिए एनडीए का क्वेश्चन हो गया है। क्या भाई, आ तो दो प्लेन मिरर 90 डिग्री पर हैं तो टोटल इमेज की संख्या क्या हो जाएगी 3। तो पहला में रियल में दाहिना हाथ का प्रयोग किया है, तो इसका वाइस वर्सा पहला इमेज बनेगा उसमें लेफ्ट, उस इमेज का इमेज बनेगा तो फिर लेफ्ट का वाइस वर्सा के अनुसार राइट, और फिर राइट का वाइस वर्सा के अनुसार लेफ्ट, तीन इमेज हो गया, एक में राइट दो में लेफ्ट। ओके, फिर आगे बढ़ते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 17, दो प्लेन मिरर 50 डिग्री एंगल पर झुके हुए हैं। कितना एंगल पर? 50 डिग्री एंगल पर झुके हुए, इनके बीच बिंब यानी वस्तु रखा जाता है तो कितने प्रतिबिंबों की संख्या होगी? तो प्रतिबिंबों की संख्या फिर 360 अपॉन थीटा माइनस वन करेंगे, 360 थीटा का मान 50, एक जीरो से एक जीरो, पांच से सात बार में 35 पॉइंट रखेंगे, दो बार में तो 7.2, इसको राउंड फिगर में करते हैं तो कितना होगा 8, 8 सम संख्या हो गया, इवन नंबर हो गया, माइनस वन कीजिए, यानी कि इसका ऑप्शन आपका आ जाएगा सेवन सी, और सोलह नंबर का ऑप्शन आपका ए हो गया, राइट। फिर एक देखते हैं कि आयताकार कमरे की दो संगत दीवार, दो संगत दीवार आप समझ रहे हैं, ये और ये, ये भी मिरर है और ये भी मिरर है, और छत, छत भी मिरर है, शीशानुमा है छत, ठीक है। तो व्यक्ति के कितने प्रतिबिंब बनेंगे? तो पहले इसके बीच में व्यक्ति खड़ा है तो इसके बीच में खड़ा है तो ये दोनों के बीच में 90 डिग्री है, तो सबसे पहले इसके लिए तीन इमेज, और ये दोनों मिरर 90 डिग्री है तो इसके लिए तीन इमेज, तीन तीन छह, क्लियर हो गए। और एक ऑब्जेक्ट का फ्रंट साइड में इमेज बनेगा तो एक हो जाएगा, यानी कि टोटल इमेज कितना हो गया सात। अब आ रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, तो इसलिए आपका ऑप्शन इसमें से कौन होगा बाबू? तो इसमें से ऑप्शन आपका कौन सा होगा? सेवन नंबर होगा। कौन से? एटीन नंबर क्वेश्चन का आपका आंसर जो होगा सेवन नंबर होगा। फिर आते हैं एटीन के बाद से नाइनटीन, उन्नीस नंबर क्वेश्चन आपका क्या है? उन्नीस नंबर क्वेश्चन में आपका हो गया कि दो समतल दर्पण एक दूसरे के समानांतर रखे गए हैं, तो इनके बीच बने हुए प्रतिबिंबों की संख्या कितनी हो गया? अनंत। आ इसके लिए अठारह नंबर का आप सी लगाए थे। फिर यहाँ पर देखेंगे दो समतल दर्पण जिनके बीच की दूरी तीस सेंटीमीटर है, पहले दर्पण ए से दस सेंटीमीटर पर दोनों के बीच एक वस्तु स्थित है, तो दर्पण बी के पीछे तीसरा प्रतिबिंब कितना दूरी पर बनेगा? ये तो क्रॉस एडिशन वाला क्वेश्चन है, और क्रॉस एडिशन वाला क्वेश्चन आपको तो बोले थे कि कैसे बनेगा, याद आ रहा है कि नहीं आ रहा है? एक पहला मिरर है, एक दूसरा मिरर है, दोनों मिरर के बीच की दूरी तीस, पहला मिरर ए से, तो पहला मिरर ए से 10 सेंटीमीटर दूरी पर वस्तु है, तो इसका पहला इमेज बनेगा 10 पर, आइए 20 हो जाएगा, चूंकि ये 10 पर है तो 20, ये पहला इमेज बनेगा 20 पर। अब आ जाइए क्रॉस एडिशन का फॉर्मूला, ये ए हो गया, ये बी हो गया, पहला इमेज इनके पीछे बना है 10 पर, और इनका पहला इमेज बना है 20 पर।
ट्वेंटी पर। अब क्रॉस एडिशन कीजिए, इसमें बीस में तीस जोड़िए तो तीस बीस कितना? पचास। और तीस में दस जोड़िए, यहाँ चालीस, यानी कि सेकंड इमेज बी के पीछे सेकंड इमेज चालीस पर बनेगा। फिर क्रॉस एडिशन कीजिए, चालीस में तीस जोड़िए, यानी कि थर्ड इमेज कितना पर बनेगा? सत्तर पर बनेगा। क्या इसमें ऑप्शन है क्या? सॉरी, ए के पीछे दस पर और बी के पीछे बीस पर, फिर बीस और तीस जोड़ते हैं तो पचास हो जाता है, और ए के पीछे दूसरा इमेज पचास पर बनेगा, और इसके पीछे बी तीस और दस कितना पर बनेगा? चालीस पर बनेगा। चालीस तीस जोड़ते हैं तो ए के पीछे सत्तर पर बनेगा और बी के पीछे पचास तीस जोड़ते हैं तो कितना पर बनेगा? अस्सी पर बनेगा। समझ में आया कि नहीं आया? पहले ये क्लियर कर लीजिए, एक मिरर और ये ये दो बी मिरर है, दोनों के बीच का डिस्टेंस तीस सेंटीमीटर है। तो पहला मिरर से दस सेंटीमीटर दूरी पर है तो दूसरा मिरर से बीस दूरी हो जाएगा। तो पहला दस सामने है तो दस पीछे इमेज बनेगा, बीस सामने है तो बीस पीछे इमेज बनेगा। यानी ए के पीछे पहला इमेज जो बनेगा दस और बी के पीछे पहला इमेज बनेगा वो ट्वेंटी पर बनेगा। अब उसके बाद से ट्रिक अपना दीजिए, क्रॉस एडिशन, ट्वेंटी, ट्वेंटी में तीस कहाँ से जोड़ा है तो दोनों मिरर के बीच की दूरी तीस है, तो ट्वेंटी में थर्टी जोड़ेंगे फिफ्टी, यानी ए के पीछे दूसरा इमेज फिफ्टी पर बनेगा, ठीक है। और इसमें दस में तीस जोड़ेंगे चालीस, बी के पीछे सेकेंड इमेज चालीस पर बनेगा, फिर चालीस में तीस जोड़ेंगे सत्तर, तीसरा इमेज ए के पीछे सत्तर पर बनेगा, फिर पचास में तीस ऐड करेंगे तो अस्सी। आपका ऑप्शन इसमें से कौन होना चाहिए? आ, तो बीस नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन आपका ये होना चाहिए अस्सी सेंटीमीटर पर। कितना सेंटीमीटर पर? आ, तो अस्सी सेंटीमीटर पर आपका ये ऑप्शन क्लियर हो गया आपका एटीन सेंटीमीटर पर। और ये तो आपको क्लियर है कि कितनी दूरी पर प्रतिबिंब नहीं बनेगा, ये यूट्यूब पे बता चुके थे, ये भी सेम क्रॉस एडिशन है। तो दो समतल दर्पण जिनके बीच की दूरी 26 सेंटीमीटर है, ए से 9 सेंटीमीटर और दोनों के बीच एक वस्तु स्थित है, तो दर्पण ए के पीछे कितनी दूरी पर प्रतिबिंब नहीं बनेगा। <coughs> तो ये मिरर ए है, ये मिरर बी है, दोनों के बीच की दूरी 26 सेंटीमीटर। तो पहले के सामने 9 सेंटीमीटर दूरी पर है तो पहला इमेज इसके 9 पीछे बनेगा, और 26 में से 9 घटाएंगे तो 17 दूरी पर हो जाएगा ये 9, तो पहला इमेज इसका 17 सेंटीमीटर दूरी पर बनेगा, क्योंकि जस्ट पीछे बनता है उतना ही दूरी पर। तो ये क्लियर हो गया। फिर क्रॉस एडिशन आ जाइए, ए के पीछे पहला इमेज कितना पर बनेगा 9, बी के पीछे दूसरा इमेज कितना पर बनेगा 17, दोनों की दूरी कितनी है 26। अब 17 में यहाँ पर 26 जोड़ दीजिए तो छः व सात तेरह, दो एक तीन एक चार, यानी कि इसके पीछे दूसरा इमेज तैंतालीस पर बनेगा। नौ छः पंद्रह पाँच और दो एक तीन, इसका दूसरा इमेज पैंतीस पर बनेगा। तो यहाँ क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि ए के पीछे कितनी दूरी पर प्रतिबिंब नहीं बनेगा। तो पहला इमेज तैंतालीस, दूसरा इमेज फोर्टी थ्री, तीसरा इमेज सिक्सटी वन हो जाएगा और चौथा इमेज नाइन्टी फाइव हो जाएगा। सिक्सटी वन पर बन रहा है, फोर्टी थ्री पर बन रहा है, नाइन्टी फाइव पर बन रहा है, सिक्सटी नाइन पर नहीं बनेगा। ये आपको याद है, यूट्यूब पर इस क्वेश्चन का सोल्यूशन भी दिए हैं, यहाँ पर भी दे दिए। फिर आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर क्वेश्चन याद हुआ, ट्रिक याद हुआ, क्रॉस एडिशन, क्या थियरी है, क्रॉस एडिशन। फिर आते हैं क्वेश्चन नंबर 22 पर। समतल दर्पण के ठीक सामने 30 सेंटीमीटर दूरी पर एक वस्तु स्थित है। प्लेन मिरर के सामने 30 सेंटीमीटर पर एक वस्तु स्थित है, वस्तु से प्रतिबिंब की दूरी क्या होगी? तो ध्यान रखेंगे ये प्लेन मिरर है और इसके सामने यहाँ पर 30 सेंटीमीटर पर दूरी पर वस्तु है, तो ठीक इसके पीछे 30 सेंटीमीटर पर प्रतिबिंब बनेगा। लेकिन ऑब्जेक्ट से इमेज की दूरी टोटल 30 प्लस 30 कितना हो जाएगा, डबल डिस्टेंस होता है तो हो जाएगा। इमेज से दूरी मापेंगे तो डबल, आप मिरर से दूरी मापेंगे तो सेम डिस्टेंस, यानी 60 आपका आंसर हो जाएगा 60। कोई व्यक्ति अपना पूर्ण प्रतिबिंब किसी समतल दर्पण में देखना चाहता है तो दर्पण की न्यूनतम ऊंचाई कितनी होनी चाहिए, तो व्यक्ति की आधी एच बाई टू आपका बी हो जाएगा। दो समतल दर्पण 70 डिग्री पर झुका हुआ है, उसके बीच स्थित किसी वस्तु के प्रतिबिंबों की संख्या निकालें। कितना पर झुका हुआ है, 70 पर। तो आप निकालिए n equal to three sixty upon theta, तो यानी कि 360 में 70 से डिवाइड करेंगे, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो गया, सात से पैंतीस दशमलव रखेंगे जीरो सेवन पॉइंट वन, यानी कि ओवर इसको राउंड करेंगे तो सिक्स में जाएगा, और सिक्स में यानी कि अब विषम संख्या पर रखना है तो उसमें से घटाइएगा तो ये कितना आएगा, पाँच। तो इसमें प्रतिबिंबों की संख्या 24 नंबर का क्वेश्चन ऑप्शन ए होगा, पाँच प्रतिबिंब बनेगा। ओके, और एक क्वेश्चन आपका आ गया है कहाँ से, आ तो एक स्फेरिकल मिरर से कि यू भी का ग्राफ क्या होता है। यू भी का ग्राफ क्या होता है, आपको बोले थे कि ग्राफ का नेचर जो होता है हाइपरबोला होता है, तो हाइपरबोला में अति परवलय कर दीजिएगा, ठीक है, अति परवलय। क्वेश्चन नंबर 25 का बी ऑप्शन हो जाएगा। 25 का अगर आप लोग गलती किए होंगे तो कोई मैटर नहीं रखता है, चूंकि इसलिए कि 25 स्फेरिकल का आ गया था। अब आप लोग स्फेरिकल की तैयारी कीजिए, फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं और आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको हम पढ़ाएंगे relative refractive index, apparent depth and real depth, उसको देखना नहीं भूलेंगे। Thank you.